नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। तो दोस्तों एक न्यूज़ आ रही है जिसके मुताबिक नेपाल में जो traders हैं, जो China से ट्रेड करते हैं, उसमें बिजनेस में इन्वॉल्व हैं, वो सारे traders protest कर रहे हैं और इसके पीछे कारण बताया जा रहा है कि China ने एक undeclared ब्लॉकेड कर रखा है नेपाल के खिलाफ, जिस वजह से 300 से 400 से ज़्यादा ट्रक ऑलरेडी स्ट्रैंडेड हैं और अटके हुए हैं। तो आइए आज की इस क्लास में इसी टॉपिक पर चर्चा करेंगे कि आखिरकार क्यों नेपाल के खिलाफ China ने ब्लॉकेड कर रखा है और इससे क्या नुकसान हो रहा है और क्या ट्रेड स्टैटिस्टिक्स है, उन पर भी हम चर्चा कर लेंगे। तो कौन कितने फायदे में है वो भी आपको सीखने मिल जाएगा इस नेपाल China ट्रेड से। तो न्यूज़ में क्या है, जैसा मैंने आपको बताया, ground report, China imposes undeclared blockade against Nepal, यानी एक ब्लॉकेड लग रखी है। तो आइए आज उसकी इस क्लास में उसी टॉपिक पर चर्चा करते हैं। दोस्तों मेरा नाम Kinjal Choudhary और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Pathfinder पर। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के बाद आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ आपको कहना चाहूँगा, जब भी Unacademy आए, use the code KC10 for personalised mentorship and hand holding. तो दोस्तों न्यूज़ में क्या है, न्यूज़ में 300 से ज़्यादा ट्रक्स कम से कम केरुंग एंड तातोपानी बॉर्डर पर अटके हुए हैं पिछले सोलह मंथ, सोलह महीने में। तो traders अगर आप देखें तो काफ़ी ज़्यादा लॉसेज इनकर कर रहे हैं। चाइनीज़ गवर्नमेंट वीज़ा इशू नहीं कर रही है नेपाली traders को, और इस वजह से आप देखें तो जो गुड्स हैं China से नेपाल आ नहीं पा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं दो बॉर्डर क्रॉसिंग आपको दिखा रहा हूँ मैं यहाँ पे। तो ये जो है दोस्तों, this is Rasuwagadhi Kerung border point है, ये, ये ब्रिज है और उसके उस तरफ आप China में एंटर कर जाएंगे। वैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं तटोपानी खसा खासा बॉर्डर पॉइंट है। तो तटोपानी खासा बॉर्डर पॉइंट है, इसके इस तरफ भी आप जैसे ही जाएंगे तो China में आप चले जाएंगे, या फिर कुछ लोग कहते हैं तिब्बत में आप चले जाएंगे। आप क्या कहते हैं आपके ऊपर मैं छोड़ता हूँ। तो आप इसको लोकेशन में देख सकते हैं दोस्तों, ये जो बॉर्डर क्रॉसिंग है यहाँ पे है। तो आप देख सकते हैं this is Rasuwa, और इसी को बॉर्डर पार करके China आ जाता है। और ये दूसरी बॉर्डर क्रॉसिंग है टटोपानी, जिसके उस तरफ आप जाएंगे तो आप China में एंटर कर जाएंगे। तो इस वक्त जो, जो लैंड के थ्रू ट्रेड हो रही है इन्हीं दो बॉर्डर पॉइंट्स के थ्रू हो रही है, रसुआ और तटोपानी। तो बहुत ज़रूरी है आप इनके बारे में जानें। और अब आप कहानी आगे सुनिए। तो हो यूँ रहा है कि China ने ये सारे ट्र-, जो ट्रक्स हैं, जो कि कंटेनर ट्रक्स लेके China से नेपाल आते हैं, उनको ब्लॉक कर दिया है और नेपाल आने से अलाउ नहीं कर रहे हैं। तो कोविड का प्रीटेक्स्ट दिया जा रहा है, कहा जा रहा है कोविड है तो इसलिए हम सामान को रिस्ट्रिक्ट करके मूव करवा रहे हैं। तो सिर्फ 2 से 3 ट्रक कंटेनर के आते हैं और वही नेपाल तक पहुंच पा रहे हैं। तो जो traders हैं उनको बहुत समस्या हो रही है, बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ रहा है। तो जहाँ तक पहले नेपाल में China से सामान आने में बस 2 हफ्ते लगते थे, वही सामान अब नेपाल में इंडिया के रास्ते से आ रहा है। तो जाहिर सी बात है लंबा समुद्री रास्ता होता है, उसके बाद कोलकाता पोर्ट से नेपाल पहुंचता है तो कस्टम क्लियरेंस वगैरह होते हैं, तो उसमें 3 महीने लग जाते हैं, जिसे traders कह रहे हैं उनको बहुत नुकसान हो रहा है और काफ़ी ज़्यादा पैसों की नुकसान, नुकसान भी उन्हें सहना पड़ रहा है।
सिर्फ गुड्स का ही ब्लॉकेड नहीं दोस्तों, जो चाइनीज साइड है उन्होंने nepali सिटीजन्स को भी आने से बैन कर दिया है। तो कोविड प्रिवेंशन का अगेन ग्राउंड दिया जा रहा है। nepali एमबीबीएस स्टूडेंट्स हैं उनको देश में आने, नेपाल में आने नहीं दे रहे वो। तो ये सारी समस्या आप देख सकते हैं इसी इलाके में आपको देखने मिल रही है। 300 से ज़्यादा ट्रक्स ऑलरेडी स्ट्रैंडेड हैं इन इलाकों में। तो इसके पीछे बहुत ज़रूरी है कि हम कारण को समझें। अगर कारण समझना है तो हमें नेपाल के पॉलिटिक्स में घुसना पड़ेगा। तो दोस्तों China नेपाल रिलेशन अगर आप देखें तो 2017 में काफ़ी ज़्यादा प्रॉस्पर किए नेपाल, China पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का हिस्सा बना और ये सब हुआ आप देख सकते हैं प्रचंड के अंदर, या फिर जिनको प्राइम मिनिस्टर थे वहाँ के पुष्प कमाल दहल जी के नाम से जिन्हें एक्चुअल में जाना जाता है, प्रचंड भी लोग बुलाते हैं। तो ये जो लीडर थे ये थे communist party of Nepal Maoist section के, ठीक बात है। एंड उसके बाद आप देखें तो ये जो थे, और क्योंकि माओइस्ट लीनिंग भी रखते थे, कम्युनिस्ट लीनिंग रखते थे, तो China से इनके बड़े अच्छे रिश्ते थे और China के साथ नेपाल को काफ़ी ज़्यादा क्लोज कर दिया। इसके बाद जो इनके सक्सेसर आए कुछ दिनों के लिए, आप देखें तो पिछले प्राइम मिनिस्टर जो थे, जो मेजर पीरियड इन्होंने बिताया वो आप देखें तो वो थे केपी शर्मा ओली। बहुत प्राइम मिनिस्टर आए हैं नेपाल में इस बीच में, लेकिन जो मेजर सेक्शन टाइम अभी पिछला रहा है वो रहा केपी शर्मा ओली जी का। तो ये अगर आप देखें तो ये भी communist party of Nepal and ML unified section के पार्ट थे। तो ये जो यूनिफाइड मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट सेक्शन के पार्ट रहे हैं तो उसके लीडर थे और इनके भी काफ़ी फेमस रहे, आप लोग जानते ही होंगे। ये हमेशा इंडिया China टाइप एक दूसरे के सामने रख देते थे दोनों को, तो कहीं ना कहीं ये भी China के काफ़ी ज़्यादा क्लोज माने जाते थे और इंडिया के खिलाफ काफ़ी इन्होंने आप देखें तो जहर भी उगले हैं पिछले इनके टेन्योर में। इसके बाद होता यूँ है कि पार्टी बदलती है नेपाल में और अब जो प्राइम मिनिस्टर है वो हैं शेर बहादुर देउबा जी, और ये कहीं ना कहीं China परसीव करती है कि ये प्रो इंडिया हैं, प्रो वेस्ट हैं। तो अब इन पे ये जो ब्लॉकेड है वो इसी प्रकार का प्रेशर टैक्टिक है, वो और कुछ नहीं दोस्तों, एक प्रकार का प्रेशर टैक्टिक है जो कि China नेपाल पे लगा रही है कि वहाँ की जो लोकल पॉपुलेशन है वो डिस्ट्रेस एंड हार्डशिप फेस करे और उसके बाद नेपाल में अगले चुनाव में पार्टी बदल सके। तो वही आप देखें तो प्रेशर टैक्टिक चल रहा है, वहीं जो न्यूज़ आ रहे हैं उसके मुताबिक जो कम्युनिस्ट पार्टीज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा चाइनीज़ लीडर्स के साथ घुल मिल रहे हैं और उनके बीच में जो घनिष्ठता है वो बढ़ती जा रही है। तो बहुत ज़रूरी है हम कुछ ट्रेड स्टेटिस्टिक्स की बात कर लें तो China नेपाल के ट्रेड स्टेटिस्टिक्स की अगर हम बात करें तो जो China का एक्सपोर्ट है नेपाल को, दोस्तों ये सारे डेटा 2019 का है, तो जो China का एक्सपोर्ट है नेपाल को वो है 1.47 बिलियन यानी करीबन 1.5 बिलियन। वहीं आप देखें जो टॉप प्रोडक्ट China नेपाल को बेचता है वो क्या है, ब्रॉडकास्टिंग इक्विपमेंट, बेसिकली इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह, और ये सारा आइटम है जिसमें ब्रॉडकास्टिंग इक्विपमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट माना जाता है।
इसके सिवा आप देखें नेपाल China को कितना एक्सपोर्ट करता है, तो दोस्तों बस 20.9 मिलियन यानी लगभग 21 मिलियन ही है नेपाल का China को एक्सपोर्ट, यानी कि आप देखें तो लगभग 1.25 बिलियन क्या है, ट्रेड डेफिसिट है जो नेपाल China से फेस करता है। और जो टॉप प्रोडक्ट्स है जो नेपाल China को बेच रहा है वो क्या है, bells and other metal ornaments. ठीक बात है। इंडिया नेपाल की बात कर लेते हैं दोस्तों, इंडिया का नेपाल को एक्सपोर्ट क्या है, कितना है, 7.11 बिलियन, बहुत बड़ा एक्सपोर्ट है इंडिया का नेपाल को, जिसमें से 1.36 बिलियन तो रिफाइंड पेट्रोलियम है, यानी ये क्या है, ये रॉ मटेरियल है, ये वो चीज़ है जो कि आपको चाहिए ही चाहिए, तो आपको हम वो दे रहे हैं, उसमें से 1.36 बिलियन यानी non essential item, non essential नहीं बहुत ही एसेंशियल आइटम है। ब्रॉडकास्टिंग इक्विपमेंट के बिना शायद आप कुछ गुजारा कर लें, लेकिन रिफाइंड पेट्रोलियम के बिना गुजारा नहीं होगा, तो आपका वो मेजर एक्सपोर्ट है जो आपको हम दे रहे हैं, तेल दे रहे हैं। नेक्स्ट अगर आप देखें नेपाल से इंडिया का कितना एक्सपोर्ट है, तो 629 मिलियन, यानी काफ़ी ज़्यादा है। अगर हम China से कंपेयर करें तो 600 मिलियन ज़्यादा है, 628, 608 मिलियन ज़्यादा है नंबर्स की बात करूं। और टॉप प्रोडक्ट नेपाल इंडिया को क्या एक्सपोर्ट करता है, यानी इंडिया क्या इंपोर्ट करा रही है सबसे ज़्यादा नेपाल से, आपको जान के आश्चर्य होगा। 2019 का डेटा है, जानते हैं क्या है, पाम ऑयल। नेपाल में कहाँ से पाम ऑयल होने लगा? नेपाल से इंडिया पाम ऑयल आता है। कारण क्या है? तो जो आसियान के थ्रू हम हमने आपको याद होगा मलेशिया पे लगवाया था रोक पाम ऑयल के एक्सपोर्ट करने से, वो घूम के नेपाल से इंडिया आ रहा था, फिर भी उसको अलाउ किया जा रहा था कि चलो वहाँ के traders पैसे कमा ले रहे हैं, हालांकि बाद में उससे भी रोक लगाई गई है। तो ये बिजनेस स्टैटिस्टिक्स है, आप देख सकते हैं China नेपाल अगर ट्रेड अगर हम देखें तो मोर और लेस वन वे ट्रेड है। नेपाल क्या है आप देखिए तो सब कुछ बस China से ले रहा है और कहीं ना कहीं बहुत ही एक्सप्लॉइटेटिव ट्रेड प्रैक्टिस आप देख सकते हैं China नेपाल में हो रही है। और इस वक्त भी जो तरीका है वो यही है कि नेपाल पे कहीं ना कहीं प्रेशर टैक्टिक है कि शेर बहादुर देउबा की सरकार डगमग करनी तो शुरू हो, तो यही पर्पस है इस ट्रेड ब्लॉकेड के पीछे। तो दोस्तों अगर मैं अपने कोर्स की बात बताऊं तो मेरे बहुत सारे कोर्स चल रहे हैं, कंप्लीट एनवायरनमेंट, कंप्लीट ज्योग्राफी मैंने प्लस में Unacademy सब्सक्रिप्शन में कवर करवाया है, आपको ये सब अवेलेबल हो जाएंगे। वहीं स्पेशल क्लास दोस्तों daily Monday to Saturday plus class चल रही है, निकालो प्रीलिम्स 2022। हम 60 क्वेश्चंस पर डे कर रहे हैं, 60 क्वेश्चन सर रोज कर रहे हैं। और ये क्वेश्चंस कहाँ से हैं? 2020 के जून से current affairs हमने स्टार्ट किया है, 2022 तक सारे current affairs एक एक करके हम ख़त्म करने वाले हैं। तो अगर आपने अब तक इसका हिस्सा आप नहीं बने हैं तो कर क्या रहे हैं, 6 पी एम पर आइए Unacademy के फ्री स्पेशल क्लास में, निकालो प्रीलिम्स का हिस्सा बने। तो 6 P M to 8 P M 2 घंटे की क्लास होती है जिसमें हम एम सी क्यू प्रैक्टिस करते हैं current affairs के, तो आप चैंपियन बन जाएंगे। मोस्ट एग्जॉस्टिव टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगी। तो जब भी Unacademy आए यूज कोड KC10, क्योंकि इससे आपको मेरी गाइडेंस एंड मेंटरशिप मिलती है। इसके सिवा आपको बताना चाहूँगा न्यू प्रोडक्ट लॉन्च है, ultimate prelims GS and CSAT test series हम रन करवा रहे हैं। 20 जीएस एंड 8 सीसैट टेस्ट हैं, यानी 28 टेस्ट हैं at just the cost of 3149 rupees आप देख सकते हैं। और वहीं अगर आप देखें 56 टेस्ट की, एक साल तक आप इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये छः महीने के लिए थी, एक साल के लिए आपको छप्पन टेस्ट मिलता है, चालीस जीएस के टेस्ट मिलेंगे, सिक्सटीन सीसैट के मिलेंगे। जीएस में प्रीलिम्स के thirty two sectional and eight full length test हैं और इसकी कीमत है four four zero nine rupees. तो जल्दी से जाएं, के सी वन जीरो कोड का इस्तेमाल करें। ये कीमतें बस सोलह फरवरी तक ही हैं, तो इसका फ़ायदा उठाएं, वक्त बर्बाद ना करें। आइकनिक मंथ चल रहा है दोस्तों, flat twenty two percent off with combo है, flat ten percent off with educators code यानी के सी वन जीरो आपको मिल रही है, यानी अठारह मंथ का आइकनिक सब्सक्रिप्शन आपको मिल रहा है बस छिहत्तर हज़ार एक सौ छिहत्तर रुपये में, seventy six one seven six. Iconic subscription में आपको लाइव मेंटरिंग मिलती है, mains question answer practice daily मिलता है, स्टडी प्लानर मिलता है, ओपन हाउस मिलता है, UPSC सीएसई Combat का हिस्सा बन सकते हैं, फ्री मेगा टेस्ट सीरीज भी है। Unacademy सब्सक्रिप्शन की एक साल की कीमत है forty six thousand seven hundred ninety one rupees और एक साल की आइकनिक की कीमत है sixty seven thousand forty one rupees. एक साल की ऑप्शनल की कीमत है चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये। ये सारी कीमतें तब है जब आप कोड यूज़ करते हैं के सी वन जीरो। जल्दी लोन भी फैसिलिटी आपको अवेलेबल है, जीरो परसेंट इंटरेस्ट रेट, दो घंटे में अप्रूवल, उसका हिस्सा बन सकते हैं। नौ फरवरी से नए बैचेस भी स्टार्ट हो रहे हैं, इनका हिस्सा ज़रूर बने। Thank you so much for joining, have a great day.